सबी को रादे रादे आज हम लोग जानेंगे कि 11 अक्टूबर 2018 को गुरू का जो राशी परिवर्तन हो रहा है वो मिथुन राशी वालों के लिए क्या फल देने वाला है और क्या उसके इफेक्ट या साइड इफेक्ट है और क्या उसकी शुबता में व्रद्धी करने के शुरू करते हैं तो यह हमने मिथुन का राशी चक्र लिया है जिसमें की चंद्रमा हमेशा राशी चक्र में इस स्थान पर होता है लगन में कहीं पर भी हो सकता है बट जो राशी चक्र होगा वो यहां पर ही होना चाहिए चंद्रमा और यहीं पर होता है तो चुकि मिथु मिथुन राशी है और मिथुन राशी का जोतिश में तीन नमबर दिया गया है तो तीन नमबर से शुरू करेंगे चार पाच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा एक दो ठिक अब ग्यारा अक्टूबर को गुरू जो है वो यहां पर आएगा यहां पर होगा ठिक ग्यारा अक्टूबर को रात में लगबग साड़े आठ बजे अब मिथुन राशी वालों के लिए गुरू जो है दो भावों का स्वामी है एक पहला भाव यह है यहां पर पड़ी हुई है धनौ राशी ठिक और दूसरा जो भाव है वो यह है इन दोनों का स्वामी गुरू होता है ठिक तो अब बात करते हैं कि गुरू के यहां पर आने का फल क्या मिल सकता है तो सबसे पहले यह जो भाव होता है यह रोग और शत्रू का होता है यह एक जनरल सी बात है तो यहां पर गुरू के आने से क्या होगा कि मिथुन राशी के खास तोर स ओन्से फीमेल जो महिला जातक होंगी, उनको बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है, या रोगों की व्रद्धी उनको देखने को मिल सकती है, और मेल जो जातक है, पुरुष जातक, उनको क्या होगा, कि जहां पर वो कारेरत है, कारेरत हम इसलिए बोल रहे है, क्योंकि जो दशम्भाव है वो कारे का होता है कर्मिस्थान इसको बोला गया है और यहां पर गुरू की मीन राशी पड़ी हुई है ठीक तो पुरुष जो जातक है उनको अपने कारे स्थल पर अपने जो उनके कमपटीटर्स है या उनके विरोधी कह लीजे दूसरे शब्दों में वो ऐ एसे मिथुन राशी वाले पुरुष जातकों को डिफीट करने की कोशिश करेंगे और मतलब कुछ ऐसा करेंगे या चलाएंगे जिससे की इनको नीचे गिरना पड़े तो ऐसे कारियों का मतलब इनको सामना करना पड़ सकता है इसलिए पहले से सचेत रहें मिथुन राशी वाले पुरुष जातक और महिला जो है वो रोगों के प्रति सचेत्र हैं खास तोर से गले से संबंदे त्रोग जैसे की थाराइड वगेरा है अगर कहीं आपका लगन जैसे माल लीजे की जो लगनेश है आपका कुंडली में वो अगर वीक है तो 100% आपको रोगों का सामना करना पड़ेगा और 100% आपको अपने competitors के bad behavior का भी सामना करना पड़ेगा बट अगर आपका कुंडली में लगनेश ये जैसे राशी चक्र बनाया तो वैसे ही लगन कुंडली होती है और यहाँ पर जो उसमें राशी नंबर पड़ा होगा वो लगनेश कहलाता है ठीक अब यही अगर हम मिथुन लगन माल लेते तो यहाँ पर लगनेश हो जाता बुद्ध चुकि मिथुन राशी का स्वामी होता है बुद्ध तो बुद्ध अगर वीक है कुंडली में हम समझाने के लिए बोल रहे हैं आपको तो बुद्ध वीक है अगर तो 100% रोगों का और सत्र का सामना आपको करना पड़ेगा ठीक और एक विशेज जो पॉइंट है वो यह है कि इस पीरियड में मतलब की 11 अक्टूबर से लेके 5 नमबर 2019 तक जिनकी भी मिथुन राशी है उनको बैक का लोन या कर्ज लेने से बचना है यह बहुत important पॉइंट है वरना उनके लिए पर ठीक अब बात कर लेते हैं कि राशी वाइस क्या है अब चुकि जो यहां पर राशी पड़ी है पहली गुरू की वो है धनू और इस स्थान से गुरू बारवे स्थान पर आ रहा है बारवे पर कैसे यहां से गिनते हैं एक दो तीन चार पाथ छे साथ आठ नो दस ग्यारा 12 तो यह जो इस्थान होता है दामपत्य जीवन का होता है व्यापारिक साजेदारी का भी होता है और दैनिक आमदनी का भी होता है तो जाहिर सी बात है यहां से द्वादश में होना गुरू का द्वादश बहुत जोतिस में व्याय का माना गया है तो दामपत्य जीवन पर असर डालेगा, व्यापारिक साजेधारी पर भी थोड़ा सा नेगेटिव असर डालेगा और आपकी जो दैनिक आमदनी है, उस पर भी थोड़ा सा इसका नेगेटिव एफेक्ट पढ़ सकता है ठीक अब बात करते हैं दूसरी राशी की तो दूसरी राशी मिथुन राशी वालों के लिए दशम भाव पर है और यहां से एक, दो, तीन, चार, पाँच चुकि गुरू को पाँचवी, सात्वी और नवी दृष्टियां प्राप्त है जोतिश में तो कर्म अगर छेत्र में गुरू की दृष्टी, यह बहुत पॉजिटिव साइन है मिथुन राशी वालों के लिए तो यहां कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि अगर आपके कर्म थोड़े से सनमारगी कह लीजे या अच्छे कह लीजे अगर आपने कर्म थोड़े से बेनिफिट वाले पार्ट में रख लिए अपने तो आपके लिए बहुत अच्छा रिजल्ट आने वाला है इस तेरा महिने में अगर आपके कर्म ऐसे हैं कि थोड़ा सा लोगों की नजरों में बुरे हैं या बैड हैं तो उस पे आपको निगेटिव इसका इफेक्ट मिलेगा तो कोशिश करें कि लोगों को अच्छे कर्मों के द्वारा खुश करने का प्रयास करें ठीक अब बात कर लेते हैं इसकी नवी द्रश्टी की तो पांचवी तो यहां पड़ी रही है एक दो तीन चार पांच छे साथ यहां पर द्रश्टी कुछ खास इफेक्ट नहीं डाल वह वाली जो बात हमने बताई थी वह व्यापारिक और दैनिकामदनी वाला वो मैटर वही है और उसके बाद आठवी और नवी नवी द्रश्टी यहां पर करक राशी है और करक में गुरू का उच्छ होना जोतिश सास्तर में बताया गया है तो यहां पर धन भाव में गु अगर आप अपने इस पॉइंट को सुधार लें कर्म छेत्र को सुधार लें और उपाय में आप चाहें तो दो उपाय ही हम बताएंगे मितुनराशी वाले जातकों को पहला उपाय यह है कि आप प्रत दिन की पूजा में ब्रहस्पती के मंत्र का जप अगर एक नियम बना लें 51 या 108 बार जो भी आप चाहें करें प्लस हरे पधों को या व्रच्छों का आप अगर रोपन कर लें तो यह कहीं न कहीं आपको सपोर्ट करेगा रासी के कॉड़ी और गुरू का फल थोड़ा सा आपके लिए अच्छा हो जाएगा धन के मामले में तो अमीद है आप मैं रादे रादे